हम सब जानते हैं कि टेली वर्ड और सीरियल सासुराल सिमर का कि सिमर यानि दिपिका कखकर इंडस्ट्री में एंटर करने से पहले शादी शुदा थी पर कमपैटिबिलिटी इशू की वज़ा से इनके रिष्टे में दरार आ गई और दोनों ने डिवोस ले लिया बहुत लोगों का मानना था कि उनकी शादी दिपिका के कोई स्टार प्रेम यानि शोहिब इबराहिम की वज़ा से तूटी पर दिपिका ने इस बात से साफ इंकार करते हुए इसको जूटा साबित किया इस मुश्किल की घड़ी में शोहिब ने डिपिका का साथ दिया और उन्हें संभाला दोनों को प्यार का एहसास तो तब हुआ जब शोह छोड़ कर चले गए अब तीन साल के लंबे कोडशिप के बाद दोनों ने फाइनली अपने रिलेशनशिप को पबलिक के सामने लाने का फैसला किया है हाली में एक एक्सक्लूसिव इंटर्वियू में दोनों ने ना केवर अपने प्यार को जताया बलकि कई emotional moments को express भी किया दोनों का मानना है कि वो बस सही समय का इंतजार कर रहे थे दिपिका का तो ये भी कहना है कि एक डिवोसी होना सोसाइटी में बड़ा इशू माना जाता है पर उस वक्ट शोड़ मेरे साथ थे उन्हें मेरे पास्ट के बारे में मालुम था और उसके बावजू शोड़ ने कभी complain नहीं किया आपको बता दे कि दिपिका शोड़ के parents से काफी close है और शोड़ की मान ने दिपिका का ख्याल एक बहू की तरह नहीं बलकि एक बेटी की तरह रखा है अगर बात करें इनके निकाह के बारे में तो हम आपको बता दे कि ये एक destination वेडिंग होगी जो कि शोड़ के हूम टाउन भोपाल में होगी दोनों अपनी बड़े इंडियन वेडिंग के लिए बेकरार है और बहुत सारे पैसे सेव कर रहे हैं वेल हम तो इस लवली कपल के लिए बहुत खुश हैं और उमीद है कि आप भी होंगे कमेंट्स के जरिये बताइए कि ये कपल आपके फेवरिट है या नहीं साथ ही हमें ये भी बताइए कि क्या आप इनके वेडिंग के लिए एकसाइटर है टेलिविजन के मूर अपडेट्स के लिए देखते रहे हमारा चैनल